इंडी गढ़वद्धन खुद तो ब्रहम और जूट फैलाता है लेकिन जारखंड की धर्थी पर पांच साल अब उनके सरकार को पूरे होने जा रहे हैं इन पांच साल में उनकी उपलब्धियां क्या हैं मैं देख रहा था कॉंग्रेस के और जेमेम के एक निश्य पत्र है जेमेम का और एक जन गोश्णा पत्र है यह कांग्रेस का निश्य पत्र में 144 वादें हैं लेकिन कांग्रेस ने भी यह कहा कि 144 तुमारे हैं तो हमारे होंगे 317 यह 317 वाले कांग्रेश के हैं इनमें से पूरा क्या किया पांस साल पूरे हो रहे हैं अगर जे-म-म के निश्चे पत्र को देखें इस बहुनों ने लिखा था बदलो सरकार पाओ अधिकार हैमन्त जी बताएं कितने अधिकार उन्होंने जनता को दियें जारखन की भोली भाली जनता को अधिकार देने के नाम पर सभी बर्गों को ठगने का और छलने का काम किया है मैं आज उनसे उनके निश्चे पत्र पर ही सवाल करना चाहता हूं इसका पूरा पोस्ट बार्टम भारती जनता पार्टी करें की और एक एक चीज़ जनता के सामने रखेंगी लेकिन यवाओं के लिए निश्चे पत्र में लिखा है कि यवाओं को सरकार के गठन के दो साल के अंदर यह उनिका निश्चे पत्र है विविन खाली पड़े सरकारी पदों पर लाखों जार खंडी यह वक्त जिफ्तियों की निफ्ति की जाएगी और नौकरी नहीं मिलने तक सभी वे रोजगार इसनातक को पाँच हजार रुपे और इसनात को उत्तर को साथ हजार रुपे का भत्ता दिया जाएगा है मंत जी यह बताएं कि कितनी नौकरी दी और जिनको नौकरी नहीं दी उनमें से कितने नौजवानों को पाँच हजार और साथ हजार रुपया बेरोजगारी भत्ता दिया अगर मैं असत्त बोलना हूं तो वो खंडन करें उन्ने एक भी बेरोजगार को बेरोजगारी भत्ता नहीं किया है किवल छलने का ठगने का काम उनको किया है किवल इवाओं को नहीं, बेहनों को, बेटियों को, महलाओं को भी, इस गड़वन्धन ने चला है, उन्हों ने कहा ये महलाओं के अधिकार में किवल कुछ उधारन दे रहा हूं, पूरे राज में महला बेंक की इस्थापना की जाएगी, और हर गरीम महला अपनी आकस्मिक जरूरतों के लिए 50,000 रुपे तक का कर्ज बिना किसी गारंटी के आधार कार्ड के आधार पर ले सकेगी, अब हैमन्द जी बताईए, पांच साल पूरे हो रहे हैं, कितनी महलाओं को 50,000 रुपया आधार कार्ड पर बिना गारंटी के दिये, मेरी जानकारी है, एक भी बहन को 50,000 रुपे का रिन आधार कार्ड पर बिना गारंटी के नहीं दिया गया, क्या हुआ देरा वादा, गरीब परिवार की महलाओं को 2,000 रुपे प्रितिमा चूला खर्च दिया जाएगा, कितनी बहनों को 2,000 रुपया चूला खर्च देने का काम हैमन्जी, जे एमेम, कॉंग्रेस और गडवन्दन की सरकार ने दिया है, अब 5 साल पूरे हो गए, उनको जबाब देना चाहिए है